28 अक्टूबर को sharad purnima है। sharad purnima पर साल का अंतिम चंद्र ग्रहण लगने वाला है। चंद्र ग्रहण के सूतक काल के कारण रात में चंद्रमा और लक्ष्मी पूजा कैसे करेंगे? जानते हैं कि sharad purnima पर लक्ष्मी पूजा और ज्योतिष उपाय का मुहूर्त क्या है। इस बार sharad purnima के दिन साल का अंतिम चंद्र ग्रहण लगने वाला है। ashwin purnima के दिन sharad purnima होती है। इस साल sharad purnima 28 अक्टूबर दिन शनिवार को है। sharad purnima को रास पूर्णिमा भी कहते हैं। मान्यता है कि भगवान श्री कृष्ण ने राधारानी और गोपियों के संग sharad purnima की रात महारास रचाया था। sharad purnima को व्रत रखकर पवित्र नदियों में स्नान करते हैं और उसके बाद अपनी क्षमता के अनुसार दान करते हैं। सत्यनारायण भगवान की पूजा करते हैं और कथा सुनते हैं। इससे घर में सुख, शांति और समृद्धि आती है। sharad purnima की रात माता लक्ष्मी और चंद्रमा की पूजा होती है। धन और वैभव की प्राप्ति के लिए माता लक्ष्मी से जुड़े ज्योतिष उपाय किए हैं, लेकिन चंद्र ग्रहण के सूतक काल के कारण रात में चंद्रमा और लक्ष्मी पूजा कैसे करेंगे? कब से कब तक है sharad purnima 2023? पंचांग के अनुसार sharad purnima की तिथि 28 अक्टूबर को शून्य चार बजकर सत्रह मिनट पर शुरू होगी और यह 29 अक्टूबर को शून्य एक बजकर तिरपन मिनट तक रहेगी। sharad purnima को शाम शून्य पाँच बजकर बीस मिनट पर चंद्रोदय होगा। इस साल sharad purnima के दिन चंद्र ग्रहण देर रात शून्य एक बजकर शून्य छह मिनट पर लगेगा और चंद्र ग्रहण का समापन 29 अक्टूबर को शून्य दो बजकर बाईस मिनट पर होना है। इसका सूतक काल 28 अक्टूबर को दोपहर शून्य दो बजकर बावन मिनट से लग जाएगा। सूतक काल में पूजा और ज्योतिष उपाय नहीं किए जा सकते हैं। sharad purnima 2023 चंद्रमा और लक्ष्मी पूजा का मुहूर्त। sharad purnima के दिन चंद्र ग्रहण का सूतक काल दोपहर दो बजकर बावन मिनट बजे से लग रहा है। ऐसे में रात के समय न तो लक्ष्मी पूजा होगी और न चंद्रमा को अर्घ्य दे पाएंगे। इस स्थिति में आप sharad purnima पर लक्ष्मी पूजा और चंद्रमा पूजन या तो सूतक काल से पूर्व करें या फिर चंद्र ग्रहण के समापन के बाद करें। हालांकि ग्रहण के बाद चंद्रमा और लक्ष्मी पूजा करना सही रहेगा। रात्रि में आपको sharad purnima का चंद्रमा प्राप्त हो जाएगा। उसके अलावा sharad purnima पर रात्रि के समय में ही माता लक्ष्मी पृथ्वी पर भ्रमण करती हैं और पूछती हैं कि कौन जाग रहा है, इसलिए इसे कोजागरी पूर्णिमा कहते हैं। इस बार आप sharad purnima पर लक्ष्मी पूजा चंद्र ग्रहण के बाद करें। उस समय ही sharad purnima के ज्योतिष उपाय भी कर लें।